समझाया है, ठीक है। एस एन टू क्या होता है मैंने समझाया। तो मैकेनिज्म दो टाइप का होता है। पहले यहां दिया है एस एन टू, हमने डिस्कस किया था कि जैसे ये सी एच थ्री ग्रुप है तो यहां पर छोटा छोटा ग्रुप लगे, सी एच थ्री से एक एच, एक एच, एक एच, मतलब सी एच थ्री ये है तो तीनों हाइड्रोजन एटम्स हैं। और ये थोड़ा सा इसका थ्री डी स्ट्रक्चर बनाया हुआ है, ये दोनों बॉन्ड्स प्लेन में हैं, ये सॉलिड लाइन मतलब ये बॉन्ड ऐसे बाहर आ रहा है, ये डैश लाइन मतलब पीछे जा रहा है, ठीक है, टेट्राहेड्रन है। तो ये OH माइनस इस कार्बन तक पहुंचने की कोशिश करेगा, कार्बन क्लोरीन के बीच का बॉन्ड टूटने लगेगा, कार्बन ऑक्सीजन का बॉन्ड बनने लगेगा, Cl minus चला जाएगा और ये डायरेक्शन जो लेफ्ट थी वो सब इन्वर्ट होके राइट में आ जाएंगे, ठीक है। तो इसको ये छाते की तरह देखो पलट गया, ये तीनों जो बॉन्ड्स थे ये लेफ्ट में थे, अब पलट के राइट में आ गए। ध्यान से देखो mechanism. This reaction has been found to proceed by two mechanisms which are described. Substitution nucleophilic bimolecular, the reaction between CH3Cl and hydroxide to yield methanol and chloride follows a second order kinetics, that is the rate depends on the concentration of both the reactant. ठीक है, दोनों पर डिपेंड करता है, ये मैंने आपको समझाया भी था अभी, दोनों पर डिपेंड करता है, ठीक है, इसीलिए इसका ऑर्डर टू है, ठीक है। तो यहाँ पर as you have already learned in section 12.3.2 of class 11, the solid wedge dash represents bond coming out of paper and dash represents bond moving in the plane of paper, ठीक है। तो ये बच्चों ये और अच्छा रिप्रेजेंटेशन है, इसको देखो ध्यान से। न्यूक्लियोफाइल आया, इस पर अटैक किया, ये ट्रांजिशन स्टेट बनी। ट्रांजिशन स्टेट का मतलब पुराने बॉन्ड्स टूट रहे हैं और नए बॉन्ड्स बन रहे हैं, मगर पार्शियल है। अभी ये पूरी तरह से टूटा भी नहीं है, अभी ये पूरी तरीके से बना भी नहीं है, और फिर जब ये जुड़ जाएगा तो ये लीविंग ग्रुप यहां से बाहर हो जाएगा, ठीक है। So it depicts bimolecular, bimolecular मतलब मॉलिक्यूलरिटी टू है, दो पार्टिकल्स भाग ले रहे हैं रिएक्शन में, एक और ये दोनों, और इसीलिए इसको बोलते हैं बायमोलिकुलर, ठीक है। SN2 reaction, the incoming nucleophile interacts with the alkyl group, causing the carbon halide bond to break while forming a new OH bond. This process takes place simultaneously, एक साथ होता है बॉन्ड का टूटना और बॉन्ड का बनना, ठीक है। इसमें इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन होता है। इसका मतलब क्या है, जो बॉन्ड्स बच्चों लेफ्ट साइड में थे, मतलब कुछ ऐसे थे, और लिविंग ग्रुप यहां था, अब जब न्यूक्लियोफाइल आके जुड़ गया तो ये बॉन्ड ऐसे छाते की तरह पलट गए, ठीक है, अम्ब्रेला इन्वर्जन इसको कहते हैं, ठीक है। कुछ इस तरीके से इन्वर्ट हो जाते हैं, इसको बोलते हैं हम इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन या वॉल्डन इन्वर्जन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों इसमें क्या खास बात है, इसमें ये खास बात है कि न्यूक्लियोफाइल के लिए जगह होनी चाहिए पहुंचने के लिए इस कार्बन तक। इसमें चौट चौट ग्रुप दिया है, चौट चौट ग्रुप, इसमें दो चौट चौट, एक मोट ग्रुप आ गया, इसमें देखो दो मोटू मोटू आ गए, और इसमें देखो तीनों मोटू आ गए।
तो न्यूक्लियोफाइल के लिए सबसे आसान होगा कार्बन तक पहुंचना जब तीनों छोटे छोटे ग्रुप्स होंगे। जैसे बल्कि होगा, बड़ा होगा तो मुश्किल हो जाएगा, और बड़ा होगा और मुश्किल, और बड़ा होगा और मुश्किल हो जाएगा। तो यहां देखो रेट अगर इसका 30 है तो इसका रेट बच्चों 1 टाइम हो जाएगा, इसका रेट 0.02 टाइम्स हो जाएगा और इसका तो बच्चों 0 ही हो जाएगा। तो मैं इसको ऐसे बोल सकता हूं कि जो rate of S N two reaction है, rate of S N two reaction है, that is inversely proportional to steric crowding. Steric crowding मतलब स्टेरिक क्राउडिंग का मतलब ये कितने छोटे ग्रुप्स हैं तो लेस क्राउडेड है, मोटे ग्रुप्स हैं तो मोर क्राउडेड है। मैं ये बोल सकते हैं कि रेट इज डायरेक्टली, यहाँ रेट का ऑर्डर ये आएगा, सबसे fast C H three leaving group, second R C H two leaving group, third R C H R leaving group and fourth tertiary. ये ऑर्डर इसका आएगा, ठीक है। So since the reaction requires approach of nucleophile, carbon bearing the leaving group, presence of bulky group, ये मैंने सारा अच्छे से आपको समझा दिया, ठीक है। तो दूसरा है बच्चों एस एन वन रिएक्शन, इसके बारे में भी हमने बात करी। पहली स्टेप क्या होती है, बी आर माइनस या लीविंग ग्रुप चला जाता है, कार्बोकेटाइन बन जाता है। और सेकंड स्टेप क्या होती है, इसका अटैक होता है, जैसे मैंने यहाँ पे समझाया भी था आपको। तो पहले लीविंग ग्रुप चला जाता है, कार्बोकेटाइन बन जाता है, फिर न्यूक्लियोफाइल जा करके जुड़ जाता है इस तरह से, ठीक है। तो ये है एस एन वन, ठीक है। एस एन वन में यूनिमॉलिक्यूलर रिएक्शन होती है क्योंकि जो इसकी स्लो स्टेप है, जो कि इसकी फर्स्ट स्टेप है, वो होती है स्लो या वो होती है rate determining step. So S N one reactions are carried out in polar protic solvent. अब पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट में सबसे अच्छा, पोलर प्रोटिक मतलब क्या होता है, जिसमें हाइड्रोजन जुड़ा हुआ हो, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम्स, ठीक है, ओ से या एफ से या ठीक है नाइट्रोजन से। तो ये तीन होते हैं पोलर प्रोटिक, ठीक है। मतलब H two O polar protic solvent, इसके पास दो एंड्स हैं, पॉजिटिव एंड और नेगेटिव एंड, ठीक है। तो जो यहाँ पे कैटायन बना है, पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल बना है, और जो यहाँ पर एनायन बना है जो कि नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल है, जो कि लीविंग ग्रुप है बी आर माइनस, दोनों काफी कंफर्टेबल फील करते हैं पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट में, क्योंकि ऑक्सीजन पर है नेगेटिव चार्ज, ये क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज को ऐसे घेर लेता है, सराउंड कर लेता है, और इस प्रोसेस को हम कहते हैं सॉल्वेशन। क्या कहते हैं, सॉल्वेशन। एनायन जो होता है इसके आसपास हाइड्रोजन एटम्स आ जाते हैं, और इस प्रोसेस को भी हम कहते हैं सॉल्वेशन।
ठीक है, तो ये होता है बच्चों सॉल्वेशन। और इसीलिए पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट में एस एन वन को कराया जाता है, जिससे कि कैटायन और एनायन दोनों सॉल्वेट हो जाते हैं, कंफर्टेबल हो जाते हैं। ठीक है, तो S N one are generally carried out in polar protic solvent like water, मैंने बताया। अल्कोहल भी पोलर प्रोटिक है, इसके पास भी दो एंड्स होते हैं। एसिटिक एसिड भी पोलर प्रोटिक है, इसके भी दो एंड्स होते हैं। The reaction between tertiary butyl bromide and hydroxide yields to tertiary butyl chloride, और ये सब फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स फॉलो करते हैं, और ये सब मैंने आपको अच्छे से बता दिया। ठीक है, तो बच्चों इसमें देखो एक कंपैरिजन दिया हुआ है प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी। थोड़ा सा मैं अच्छे से इसको डिटेल में समझाता हूं। जैसे मान लिया कि बच्चों हमारे पास सी एच थ्री एक्स है, हमारे पास R C H two X है, हमारे पास R C H R X है, और हमारे पास आर सी आर एक्स एक आर है। तो इस दिशा में, इस डायरेक्शन में जाने पर जो क्राउडिंग है कार्बन पर वो बढ़ रही है। ठीक है, ये वन डिग्री है, इसको भी वन डिग्री मानते हैं, इसमें दो अल्काइल हो गए टू डिग्री हो गया, और इसमें तीन हो गए थ्री डिग्री हो गया। तो इस डायरेक्शन में जाने पर एस एन टू का जो रेट है वो घटता है, और इस डायरेक्शन में जाने पर एस एन वन का जो रेट है वो बढ़ता है। ठीक है बच्चों, तो जो वन डिग्री वाले होते हैं वो मेजरली एस एन टू से रिएक्शन करते हैं, और जो थ्री डिग्री होता है वो मेजरली एस एन वन से रिएक्शन करता है, और इसमें दोनों होती हैं, एस एन वन भी होती है और एस एन टू भी होती है। ठीक है, यही कंपैरिजन होता है एस एन वन और एस एन टू का, ध्यान से देखें। S N one is the slow step and reversible, it involves this and this. Further, the greater the stability of the carbocation, greater will be the ease of formation, rate of reaction ज्यादा। ठीक है, we can sum up the order of reactivity. इस डायरेक्शन में जाने पर एस एन टू का रेट डिक्रीज और इस डायरेक्शन में जाने पर एस एन वन का रेट इंक्रीज। ठीक है, so for the same reason allylic and benzylic show high reactivity towards S N one reaction. देखो बच्चों, अलाइलिक और बेंजाइलिक क्या होता है, ध्यान से देखते हैं। तो अलाइलिक ये होता है, यहां पे कोई लिविंग ग्रुप जुड़ा हुआ है, ठीक है। बेंजाइलिक ये होता है, यहां पे कोई लिविंग ग्रुप जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो अगर बच्चों यहां से लिविंग ग्रुप चला जाए, कार्बोकेटायन बन जाए, तो ये कार्बोकेटायन बन जाता है रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड। ये क्या बन जाता है, रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड। यहां से लिविंग ग्रुप चला जाए तो ये भी बन जाता है रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड।
और मैं ये बोलूँगा कि बच्चों ये हाईली स्टेबल कार्बोकेटायन है, सो दे फेवर एस एन वन, यही दिया हुआ है इसमें, ठीक है। दे एक और बात, अगर हम यहाँ पे कंपैरिजन करते हैं किसका, आर आई का, आर बी आर का, आर सी एल का और आर एफ का, तो ये सबसे वीक बॉन्ड है, ठीक है। क्यों? क्योंकि कार्बन का तो टू पी ऑर्बिटल पार्ट लेता है और आयोडीन का फाइव, बहुत लेंदी बॉन्ड है, मोटू एटम है आई, ठीक है। तो ये आराम से लिविंग ग्रुप की तरह यहां से जा सकता है। तो रेट बच्चों, रेट का ऑर्डर ये रहेगा। मैंने आपसे बोला भी था कि सी एफ बॉन्ड बहुत स्ट्रांग होता है तो ये टूटता नहीं है आसानी से। So for a given alkyl group, the rate of reactivity of substitution reaction, SN reaction, follow the same order for both mechanism, SN1, SN2. RI सबसे ज्यादा, फिर आरबीआर, फिर आरसीएल, फिर आर, ये सबसे वीक बॉन्ड है आरआई, फिर आरबीआर, फिर आरसीएल, सबसे स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है आरएफ, ठीक है। तो बच्चों इस पे कुछ एग्जाम्पल्स हैं, ये करिएगा। इसकी कुछ स्टीरियो केमिस्ट्री की बातचीत हम करते हैं। अब हम बच्चों कुछ स्टीरियो केमिस्ट्री की बातचीत करते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि भाई ऑप्टिकल एक्टिविटी क्या होती है। तो कुछ कंपाउंड्स ऐसे होते हैं जो प्लेन पोलराइज्ड लाइट को, जैसे कि मान लो ये लाइट है, एक ही प्लेन में इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड है, इसको बोलते हैं PPL. What is PPL? Plane polarised light, plane polarised light. इसको अगर अपन किसी सब्सटेंस से पास कराते हैं, ठीक है, एक ट्यूब में इसको भर दिया और इसके अंदर हमने कोई कंपाउंड भर दिया है, ठीक है, जो डॉट डॉट है ये कंपाउंड है, और लाइट को पास कराते हैं। तो कई बार क्या होता है, जो लाइट है उसके प्लेन का कोई चेंज नहीं होता, जिस प्लेन में बाहर गई थी उसी प्लेन से बाहर निकल गई, ठीक है। तो जो कंपाउंड अंदर भरा हुआ है, अगर ऐसा रिजल्ट मिलता है तो उन कंपाउंड्स को कहते हैं ऑप्टिकली इनएक्टिव। क्या कहते हैं? ऑप्टिकली इनएक्टिव कहते हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए लाइट का प्लेन रोटेट करता है, कैसे हो सकता है? या तो क्लॉकवाइज रोटेट कर जाए और या फिर एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर जाए इस तरह से। तो अगर क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करता है तो जो सब्सटेंस अंदर भरा हुआ था वो कहलाता है ऑप्टिकली एक्टिव। अगर ऐसा क्लॉकवाइज रोटेशन होता है तो कंपाउंड कहलाता है प्लस, एंटी क्लॉकवाइज होता है तो माइनस कहलाता है। प्लस को स्मॉल डी भी कहते हैं और माइनस है, माइनस को स्मॉल एल भी कहते हैं, ठीक है। तो ऐसे कंपाउंड जो प्लस रोटेशन शो करते हैं वो स्मॉल डी कहलाते हैं, या इनको कहते हैं डेक्स्ट्रो रोटेटरी।
और ऐसे कंपाउंड जो माइनस होते हैं या एल होते हैं, इनको कहते हैं हम लीवो रोटेटरी, ठीक है, लीवो रोटेटरी। अब ऐसा है, इसको समझने के लिए हम समझते हैं कि ये ऑप्टिकल एक्टिविटी क्यों आई, कैसे आई, इसको समझने के लिए हम समझते हैं कायरल एटम। कायरल एटम तो ऐसा कोई एटम जो sp3 हाइब्रिडाइज्ड हो, ठीक है, ये कार्बन जो है sp3 हाइब्रिड है और इससे जुड़े हुए हैं लेट से group X, let से Y, Z और W। तो चारों अगर डिफरेंट है, if X not equal to Y not equal to Z not equal to W, चारों डिफरेंट, तो ऐसे एटम्स को ऐसे स्टार बना देते हैं हम, स्टार, और ऐसे एटम्स को कहा जाता है कायरल एटम। क्या कहा जाता है? कायरल एटम कहा जाता है। और <clears throat> इस तरीके के जो एटम्स हैं, अगर ए, एक एटम मॉलिक्यूल में प्रेजेंट है तो मॉलिक्यूल ऑप्टिकल एक्टिविटी शो करता है, ठीक है, ऑप्टिकली एक्टिव होगा, ऑप्टिकली एक्टिव होगा, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल ये दिया जाए तो यहां कार्बन पर H है, CH3 है, Cl है, Br है, चारों डिफरेंट है, तो ऐसा एटम कहलाएगा कायरल, और ये क्या होगा? ऑप्टिकली एक्टिव होगा, ठीक है। बच्चों इस तरीके के मॉलिक्यूल्स को फिशर प्रोजेक्शन से समझाया जाता है। क्या समझाया जाता है? फिशर से। फिशर प्रोजेक्शन में इनको लिखा जाता है, ठीक है, प्लस की तरह, ऐसे प्लस की तरह लिखा जाता है, ठीक है। अब यहां पे मैंने जोड़ दिया बच्चों CH3, यहां पे मैंने जोड़ दिया Cl, यहां मैंने जोड़ दिया H, यहां जोड़ दिया ET। तो ये कायरल है और ये ऑप्टिकली एक्टिव है, ठीक है। अब अगर इसको बच्चों थोड़ा और ध्यान से सोचें तो इसको हम ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, या इसको मैं ऐसे बना देता हूं, इस कार्बन से निकलने वाला ये बॉन्ड और इस कार्बन से निकलने वाला ये बॉन्ड आउट ऑफ प्लेन है, ऐसे बाहर की तरफ आ रहे हैं, ऐसे बाहर की तरफ आ रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर आ जाएगा ET, यहां पर आ जाएगा Cl, ठीक है। और दो बॉन्ड जो वर्टिकल हैं वो ऐसे प्लेन से पीछे जा रहे होते हैं, CH3 और H, ऐसे बॉन्ड, जैसे ये दो बॉन्ड तो ऐसे प्लेन से बाहर आ रहे हैं और ये दो बॉन्ड जो है ऐसे प्लेन से पीछे जा रहे होते हैं। ये फिशर प्रोजेक्शन है, ठीक है। अब इस फिशर प्रोजेक्शन को या हम एक ऐसा इमेज भी बना सकते हैं, हाँ, अगर हमने मिरर लगा दिया तो मिरर लगाने से एक नया मॉलिक्यूल यहां पे बनेगा, छोटू बना रहा हूं मैं, और ये दोनों एक दूसरे की क्या है? मिरर इमेज है। क्या है? मिरर इमेज है, ठीक है, दोनों ही ऑप्टिकली एक्टिव हैं, ये भी ऑप्टिकली एक्टिव है, इसमें भी कायरल है, ये भी ऑप्टिकली एक्टिव है। तो अगर ये बच्चों प्लस होगा तो ये माइनस होगा, तो अगर ये प्लस होगा तो स्मॉल डी होगा, तो ये माइनस है तो स्मॉल एल होगा। एक डेक्स्ट्रो रोटेटरी होगा और एक लीवो रोटेटरी होगा, और इन दोनों मॉलिक्यूल्स को कहा जाता है इनैंशियोमर्स। क्या कहा जाता है? इनैंशियोमर्स कहा जाता है। ठीक है, ये एक दूसरे के मिरर इमेज है और इनैंशियोमर इसलिए हम कह रहे हैं क्योंकि इस मॉलिक्यूल को मैंने उठा के इसके ऊपर रख दिया, सी एच थ्री के ऊपर सी एच थ्री, एच के ऊपर एच, ई टी के ऊपर सी एल आ जाएगा, सी एल के ऊपर ई टी आ जाएगा। तो ये non superimposable mirror image है। ये क्या है? They are non superimposable, superimposable mirror image है। और इन दोनों का 50-50 मिक्सचर, इन दोनों का 50-50 मिक्सचर, इसको मैंने P मान लिया, इसको Q मान लिया, तो 50% P and 50% Q, this mixture is known as racemic mixture. This mixture is known as racemic mixture. इसको क्या कहते हैं हम? रेसमिक मिक्सचर कहते हैं। ठीक है, तो ये बहुत अच्छी बात है, इंटरेस्टिंग बात है, समझने वाली बात है कि हमारे पास ये मॉलिक्यूल है, ये दोनों ऑप्टिकली एक्टिव हैं, एक दूसरे के मिरर इमेज हैं, non superimposable mirror image है, ये रेसमिक मिक्सचर है। ठीक है, तो अब अपन बात करते हैं कुछ पॉइंट्स जो इसमें दिए हुए हैं। Stereochemical aspects of nucleophilic substitution. SN2 reaction proceeds with complete stereochemical inversion, while SN1 reaction with racemization. In order to understand this concept, we need to learn basic concepts. Optical activity जो मैंने आपको बता दी, कायरलिटी मैंने आपको बता दी, रिटेंशन, इन्वर्जन, रेसमाइजेशन वो मैं एक एक करके समझाता हूं। ठीक है, सो प्लेन पोलराइज लाइट क्या होता है मैंने बता दिया, certain compounds rotate plane polarise light मैंने बता दिया, ऑप्टिकली एक्टिव क्या होता है मैंने बता दिया, प्लस और माइनस रोटेशन क्या होता है मैंने बता दिया, और एक प्लस है एक माइनस है जैसे अभी अपन ने लिखा था, तो एक मतलब डेक्स्ट्रो रोटेटरी है, एक लीवो रोटेटरी है। ठीक है, ये हमने अभी बनाया था। तो दूसरा एग्जाम्पल लेता हूं, ये भी कायरल है और इसका मिरर इमेज ये भी कायरल है, तो इन दोनों में एक एक कायरल है, एक आर मतलब एक डेक्स्ट्रो होगा एक लीवो होगा। तो ऐसे मॉलिक्यूल्स आपस में क्या कहलाते हैं? They are कहलाते हैं ऑप्टिकल आइसोमर्स। ये क्या कहलाते हैं? ऑप्टिकल आइसोमर्स कहलाते हैं।
ठीक है, इस फिनोमिनन को हम कहते हैं ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म। अब हम इसको एक एक करके बच्चों करेंगे अप्लाई। ठीक है, तो मॉलिक्यूलर एसिमेट्री मैंने बताई थी, कायरलिटी क्या होती है, एनेंशियोमर्स क्या होते हैं, मैंने अच्छे से समझा दिया। ठीक है, कायरल मैंने बता दिया आपको, एसिमेट्री मैंने बता दी। एसिमेट्री मतलब क्या? एसिमेट्री मतलब किसी मॉलिक्यूल के अंदर चारों ग्रुप अगर डिफरेंट है, ठीक है, जैसे ये अभी हमने बनाया, तो इसके अंदर कोई प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं होता है। ठीक है, यहाँ ऐसे कायरल एटम वाले मॉलिक्यूल क्या कहलाते हैं? एसिमेट्रिक कहलाते हैं। ठीक है, एसिमेट्रिक कहलाते हैं और इनको स्टीरियो सेंटर्स या कायरल सेंटर्स कहा जाता है, मैंने आपको बता दिया। अब बच्चों इसमें इंपॉर्टेंट बात है कि भैया कायरलिटी क्या होती है। जैसे बच्चों हमारे पास एक ये ग्लास है, एक उसका मिरर इमेज बनाया, तो इस ग्लास को उठा के इसके ऊपर रख देंगे तो सुपर इंपोज हो जाएगा। एक सर्कल है, उसका मिरर इमेज सर्कल, इसको उठा के इसके ऊपर रख देंगे तो सुपर इंपोज हो जाएगा। ये हमारे पास ये हाथ का इंप्रेशन है, इसको इसके ऊपर रखेंगे बच्चों तो ये सुपर इंपोज नहीं होगा। जैसे ये हाथ है, ये दोनों मिरर इमेज है, इसको उठा के इसके ऊपर रखा, मछली जल की रानी है, ठीक है, तो ये सुपर इंपोज नहीं होगा। वैसे ही ये पैर भी एक दूसरे पर सुपर इंपोज नहीं होंगे। तो ये non super imposable mirror image है और ये सुपर इम्पोजेबल मिरर इमेज है। और super imposable non super imposable के बारे में हमने अभी डिस्कस भी किया था। ये मिरर इमेज दोनों नॉन सुपर इम्पोजेबल हैं, इसको उठा के इसके ऊपर रखूंगा तो सुपर इंपोज नहीं होंगे। ठीक है, तो ये हमने बातचीत कर ली इसके बारे में। अब हम बात करते हैं बच्चों कि एस एन वन और एस एन टू में ऐसा क्या होता है उसके बारे में बात करते हैं। बाकी ये आप लोग जरूर पढ़िएगा। ठीक है, रेसमिक क्या होता है ये सब हम अच्छे से डिस्कस करते हैं। रिटेंशन क्या होता है, इन्वर्जन क्या होता है, ठीक है, ये हम S N one S N two पर अप्लाई करते हैं और इसको समझते हैं। ठीक है, पहले मैं समझा देता हूं, फिर हम लोग NCERT, ठीक है, बात करेंगे NCERT की। अब हमने देखा, मान लो कि हमारे पास कोई मॉलिक्यूल है ये वाला, ठीक है, और इसकी रिएक्शन हमने कराई किसके साथ, न्यूक्लियोफाइल के साथ। अब मैंने बताया था आपको यार ये थ्री डिग्री अगर होगा तो रिएक्शन का मैकेनिज्म एस एन वन होगा। तो एस एन वन की जो फर्स्ट स्टेप होती है वो क्या होती है, ये लीविंग ग्रुप की तरह यहां से चला जाएगा, ठीक है, और अगर चला जाएगा तो यहां बन जाएगा कार्बोकेटायन। तो ये स्लो स्टेप होगी, यहां आरडीएस होगी, तो यहां बन जाएगा कार्बोकेटायन। ठीक है, अब क्या होगा बच्चों बताओ, कार्बोकेटायन जो है इस पर न्यूक्लियोफाइल आके जुड़ जाएगा और न्यूक्लियोफाइल आके जुड़ जाएगा तो दोनों साइड से हम इसको जोड़ सकते हैं।
ठीक है, न्यूक्लियोफाइल को हम दोनों साइड से जोड़ सकते हैं। एक तो ये हो सकता है ये पी ऑर्बिटल के इस लोब से जाके जुड़ जाए, क्योंकि ये कार्बोकेटायन का मतलब क्या होता है, ये वेकेंट पी ऑर्बिटल, ये क्या है, वेकेंट पी ऑर्बिटल है। और दूसरा है न्यूक्लियोफाइल दूसरी साइड से भी जुड़ सकता है। तो बच्चों यहाँ पर हमको दो प्रोडक्ट देखने को मिलेंगे, एक में न्यूक्लियोफाइल की एंट्री राइट साइड से हुई और दूसरे में न्यूक्लियोफाइल की एंट्री लेफ्ट साइड से हुई, और ऐसा आंसर हमको देखने को मिलेगा, ये और इसका क्या मिरर इमेज, और ये दोनों एक दूसरे के क्या हैं, इनएंशियोमर्स हैं, जैसे मैंने आपको बताया था। तो इस तरीके से जब दो मॉलिक्यूल बनते हैं मिरर इमेज नॉन सुपरइम्पोजेबल, तो ऐसे मॉलिक्यूल्स को कहा जाता है रेसमिक मिक्सचर। क्या कहा जाता है, रेसमिक मिक्सचर। मतलब ये जितना रोटेशन प्रोड्यूस करेगा लाइट के लिए, ये उसका जस्ट उल्टा रोटेशन प्रोड्यूस करेगा, ये इनएंशियोमर्स हैं। और इस मिक्सचर को हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, रेसमिक मिक्सचर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, रेसमिक मिक्सचर बोलते हैं। ठीक है, तो जो एस एन वन रिएक्शन है उसमें रेसमिक मिक्सचर बनता है और इस प्रोसेस को कहा जाता है रेसेमाइजेशन। रेसेमाइजेशन क्या कहा जाता है, रेसमाइजेशन। ठीक है, दूसरी बात, जैसे कि अगर हमारे पास, अगर मान लीजिए कि यहां पर इस तरीके से कोई कायरल सेंटर, यहां Cl है, यहां H है, यहां D है, यहां T है, और इसकी रिएक्शन को हम कराते हैं न्यूक्लियोफाइल से, तो ये रिएक्शन में वन डिग्री है, तो रिएक्शन का पाथ या रिएक्शन का मैकेनिज्म एस एन टू होगा। और एस एन टू में बैकवर्ड डायरेक्शन से न्यूक्लियोफाइल की होती है एंट्री और ये बन जाता है। ठीक है, ये मैंने बताया था आपको कि बच्चों इसमें जो प्रोडक्ट है वो इन्वर्टेड बनता है, जैसे कि हमने देखा भी था। तो ये जो बॉन्ड्स हैं इस डायरेक्शन में है, एक्स वाई जेड और लिविंग ग्रुप, तो जो प्रोडक्ट बनता है उसमें ये बॉन्ड्स रिवर्स डायरेक्शन में आ जाते हैं, एक्स वाई जेड। तो इसको बोलते हैं बच्चों इन्वर्जन। और एस एन टू रिएक्शन में क्या होता है, इन्वर्जन होता है। बच्चों दो प्रोडक्ट नहीं बनेंगे इसमें, एक ही बनेगा, और इसमें जो न्यूक्लियोफाइल की डायरेक्शन होगी वो उल्टी होगी किसके, मतलब ऑपोजिट होगी किसके, जो लिविंग ग्रुप है उसके जाने के। तो बच्चों यही पॉइंट्स हैं, कुछ इसमें समझाए हुए हैं। कायरलिटी मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है। और ये सारे पॉइंट्स हैं जो समझाए हुए हैं। और इसमें एक रेसमिक मिक्सचर क्या होता है मैंने बता ही दिया। रेसमिक मिक्सचर को ही रेसमिक मॉडिफिकेशन भी कहा जाता है। और रिएक्शन में जब दोनों बनते हैं डेक्स्ट्रो लीवो तो उसको कहते हैं रेसमाइजेशन। ये हमने डिस्कस कर लिया। इस पे कुछ क्वेश्चंस हैं। रिटेंशन का मतलब क्या होता है, ध्यान से देखो। रिटेंशन का मतलब ये होता है कि जिस डायरेक्शन से कोई जा रहा है, जैसे मान लो कि यहां से Cl जा रहा है, अब न्यूक्लियोफाइल भी यहीं वापस आ जाए, इसको बोलते हैं जिस डायरेक्शन से गया उसी डायरेक्शन से नया पार्टिकल आ गया, इस प्रोसेस को बोलते हैं रिटेंशन। लेकिन SN1 में तो दोनों बनते हैं तो उसमें रेसमाइजेशन होता है। SN2 में उल्टा प्रोडक्ट बनता है तो उसको इन्वर्जन कहते हैं। तो रिटेंशन न तो SN1 में होता है न SN2 में होता है। बस समझने के लिए है कि जो स्टीरियो, जो उसकी 3D ज्योमेट्री है वो सेम रहती है, ठीक है। इन्वर्जन में उल्टी हो जाती है, ओके। और SN1 SN2 का अगर अपन फ्रेश, फ्रेश लुक देखें तो बच्चों फ्रेश लुक के हिसाब से इसको थोड़ा पढ़ लीजिएगा, इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूं, ठीक है। तो थोड़ा समझ लीजिएगा कि जो रिएक्शन SN2 होती है उसमें क्या होता है, जो रिएक्शन SN2 होती है उसमें इन्वर्जन होता है, इसको जरूर अंडरलाइन करना फर्स्ट लाइन को। और SN1 रिएक्शन में रेसमाइजेशन होता है। यही दो पॉइंट बच्चों आपके काम के हैं और बाकी सब कुछ तो मैकेनिज्म वाइज लिखा हुआ है, जैसे कि मैंने आपको समझाया भी था। तो इसमें देखिए दोनों प्रोडक्ट बने SN1 में, राइट साइड से भी OH लगा, लेफ्ट साइड से भी लगा, ठीक है। तो यहां पर देखो, यहां पे भी दोनों बने, राइट साइड से और लेफ्ट साइड से, दोनों साइड से लग सकता है। तो यहां पर क्या हो गया, बी आर माइनस चला गया, केटायन बन गया, दोनों साइड से OH माइनस लगा। लेकिन SN2 में क्या होता है, SN2 में केवल ऑपोजिट साइड से, जिस डायरेक्शन से लिविंग ग्रुप बी आर गया उसकी ऑपोजिट डायरेक्शन से OH आया, ये इन्वर्जन है, ये SN2 रिएक्शन है। और इसमें दोनों बने, ठीक है, OH राइट में भी और OH लेफ्ट में भी, ये SN1 रिएक्शन है, ये क्या है, रेसमाइजेशन है, ठीक है। तो बच्चों ये हुई बात सब्स्टिट्यूशन की। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे एलिमिनेशन और reaction with metals. Okay students.